हाई आपका स्वागत है मेरे इस चैनल में मैं आपके लिए देखें बहुत ही खुब सबसार बॉडर डिजाइन लेके आए हूं यह बॉडर में भी डाल सकती है यह तो बेबी स्वेटर में आप यह पूरा डिजाइन डाल के बना सकती है तो मैंने यह एक लाइन सीधी और उल यह प्हले स्लाइ प्हार इस चोड़ देंगे इसमें इस तरह सीधा बनाएंगा प्पर इस्यवरब के नीचे से बनाएंगे इस तरह से फिर जो फंदा है इसे हम नॉर्मली सिधा बनाएंगे फिर इस फंदे के नीचे से बनाएंगे इसी तरह से करते हुए हमें पूरी लाइन कंप्लिट करनी है एक नीचे से सिधा बनाएंगे और एक नॉर्मली जैसे हम सिधा बनाते हैं उस तरह समय से बनाएंगे हुआ इस तरह से बनाएंगे फिर एक noreatri बनाएंगे इसी तरह से यह लाइन पूरी कंप्लीट करेंगे अब हम आ गए design की दूसरी ओर यानि second row second row हमें सारे फंदे को सीधा बनाना है इस तरह से सारे फंदे को सीधा सीधा बनाएंगे इस तरह से सारे फंदे को सीधा बना लेंगे अब पहले स्लाइम में हमने एक फंदा हमने सिधा बुना था उसके बाद हमने यहाँ नीचे से बुनावा था डिजायन मतलब हमने ये उल्टा सिधा बुनाँआ था उसके बाद फिए едा बनाया था इस बाद दो बार हम नॉर्मली सिधा बुनेंगे उसके बाद हम यहां पर नीचे पाइक सिधा बुनेंगे जो देखें sentido एक फंदा सिधा बुना ये दो सिधा बुना अब जो देखें ये फंदा जो दीख रहा है इसके नीचे से बुनेंगे हम देखें ये अब जब देखेंगे तो इसके नीचे से हॉल जैसा दिखेंगा इसके अंदर हम डालेंगे इस तरह से और यहां इसे सिधा बना लेंगे यह जो पंदा है इस सीधा बनाएंगे दएक इसे सीधा बनाएंगे और इसके बगवाले को सीधा पृष की नीचे तक ढ़िएगे हैं एक बड़ नीचे से सीधह बनाएंगे और ऊपर से सीधह और नीचे से सीधह और आपको ठोड़ ठोड़ी डिजैन देखने लगी होगी देखे उसके बैक सेट सारे फंदे हमें सीधा ही बनाने है इस तरह से सारे फंदे को हम सीधा बना लेंगे इसी तरह से सीधा बनेगी चले तो एक बार और मैं आपको बता देती हूँ पहली बार में हमने जैसे बनाया था उसी तरह सावब करना हमें एक फंदा हम नॉर्मली सीधा बुन लेंगे देखें या तो उतार ले या तो बुन ले फिर इसके देखें सेकंड वाली फंदे के जो नीचे से है गैप इसमें हम डालेंगे इस तरह से और इसे सीधा फिर इसे नॉर्मली सीधा बनाएंगे फिर उसके नीचे से यहां से सीधा बनाएंगे और इसे उपर से सीधा बनाएंगे एक इस फंदे के नीचे से सीधा बनाना है और एक उपर से सीधा बनाना है बस इसी तरह से आपको बुनाय करते रहना है देखें नीचे से फिर उपर से बनाएंगे, फिर नीचे, फिर उपर, या नीचे, और ये ओपर से, रिजन आपके दिखने लगी, इसे तरह से बनती गयाएगी, बहुत ही अच्छे लगी, तो चलिए बनाएगी है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको रिजन कैसा लगा, फिर मैंको से ये विली कि आति मापिसाने, थैंक्य।